Hello friends, you all are welcome at VECTOR EDUCATORS. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पर। And today in this video we are going to discuss synonym. ये सिनोनिम का Part-12 रहेगा। इससे पहले के सभी वीडियोस हमारे चैनल पे अवेलेबल हैं। आई होप आप सभी ने वो सारे ही वीडियोस देख लिए होंगे और अगर स्टिल उनमें से कोई भी वीडियो देखना बाकी रह गया है तो आप उस वीडियो को ईजिली हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हैं। So now without wasting much time हम अपना आज का ये वीडियो आगे कंटिन्यू करते हैं और चलते हैं पहले वर्ड की तरफ। पहला वर्ड है हमारा कर्सरी। देखिए कर्सरी का मतलब होता है क्विक एंड शॉर्ट या फिर डन इन अ हरी, मतलब ऐसी चीज़ जो कि तुरंत या संक्षिप्त में हो जाए और कोई ऐसा काम जो जल्दबाजी में किया गया हो उसे बोलते हैं कर्सरी। ऑप्शंस की तरफ आ जाते हैं। Option A is little. Little का मतलब होगा स्मॉल, छोटा। Option B is quick. Quick मतलब तुरंत या संक्षिप्त में। Option C is eager. Eager का मतलब हो जाता है इम्पेशेंट, व्याकुल। Option D is tender. Tender का मतलब होगा काइंड एंड लविंग, मतलब सदैव और स्नेहपूर्ण। तो हमने सभी वर्ड्स के मीनिंग जान लिए और ये जो वर्ड है हमारा cursory, which means quick and short, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी क्विक, मतलब तुरंत हो जाए जो चीज़, जो संक्षिप्त में हो जाए और कोई ऐसा काम जो कि बहुत जल्दबाजी में किया गया हो उसे बोलते हैं क्विक और कर्सरी। आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है क्लैंडेस्टिन। अब देखिए क्लैंडेस्टिन का मतलब हो जाता है सीक्रेट और इलीगल, कोई ऐसा काम जो कि गुप्त हो और गैरकानूनी हो उसे बोलते हैं क्लैंडेस्टिन। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं। Option A is awkward. Awkward का मतलब हो जाएगा डिफिकल्ट टू डील विथ, मतलब जो निपटने में मुश्किल हो, और एम्बेरेसिंग मतलब जो संकोच में डालने वाला हो उसे भी बोलते हैं awkward. Option B is inconsistent. Inconsistent का मतलब हो जाएगा जिसका रुख या व्यवहार बदलता रहता हो, कोई ऐसा व्यक्ति जिसके नेचर में, जिसके व्यवहार में बार-बार बदलाव आता हो, जो कि स्थिर ना हो, अस्थिर हो, उसे बोलते हैं inconsistent. Option C is secret. Secret मतलब गुप्त। ऑप्शन डी इज अगली। अगली मतलब कुरूप या फिर बदसूरत। तो हमने सभी वर्ड्स के मीनिंग जान लिए और ये जो हमारा वर्ड है क्लैंडेस्टिन, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी सीक्रेट, क्योंकि क्लैंडेस्टिन का मतलब होता है समथिंग दैट इज सीक्रेट और इलीगल, कोई ऐसी चीज जो कि गुप्त है और गैरकानूनी है। आगे बढ़ते हैं।
अगला वर्ड है हमारा ऑब्ड्यूरेट। ऑब्ड्यूरेट का मतलब होता है स्टबर्न, ऐसा व्यक्ति जो कि जिद्दी है, हटी है, जो लोगों के अनुसार अपने विचारों को न बदलता हो, उसे बोलते हैं ऑब्ड्यूरेट। ऑप्शंस की तरफ चलते हैं। Option A is angry, angry मतलब क्रोधित या गुस्सा। Option B is calm, calm का मतलब होता है शांत, चुपचाप। Option C is obsessed, obsessed का मतलब होता है प्रीऑक्यूपाई, मतलब किसी बात को अपने मन में ऐसे भर लेना कि उसके अलावा और कुछ सूझे ही ना, या फिर कॉन्स्टेंटली किसी एक बात को सोचते रहना या फिर किसी एक चीज़ के ऊपर चिंता करते रहना, इसी को बोलते हैं obsessed. And option D is adamant. Adamant का मतलब हो जाएगा ऐसा व्यक्ति जो कि बहुत ज़्यादा स्टबर्न है, जिद्दी है, हटी है, जो अपने मन को बार बार न बदले, मतलब एक बार जो ठान लिया वो काम करके ही रहना है, फिर लोगों के अनुसार अपने मन को नहीं बदलना, ऐसे ही व्यक्ति को बोलते हैं एडमेंट। तो यहाँ पे ये जो वर्ड है ऑब्ड्यूरेट, इसका सही आंसर एडमेंट ही होगा, मतलब ऐसा व्यक्ति जो बहुत ज़्यादा जिद्दी है, जो लोगों के अनुसार अपने मन को, अपने विचारों को नहीं बदलता, जो एक बार सोच लिया वो फिर करके ही रहना है, उसे हासिल करना है, उसे बोलते हैं ऑब्ड्यूरेट। आगे बढ़ते हैं, अगला वर्ड है ऑस्ट्रासाइज। अब देखिए ऑस्ट्रासाइज का मतलब होता है किसी व्यक्ति का सामाजिक बहिष्कार करना या फिर दंड स्वरूप किसी को देश से निकाल देना। तो जब किसी ने कोई गलती की है तो उस गलती की सजा देने के रूप में उसे देश से निकालना या फिर उसका बहिष्कार करना। ऑप्शंस की तरफ आते हैं। ऑप्शन ए इज सेंसर। देखिए सेंसर का मतलब होता है घोर निंदा करना, मतलब किसी की बहुत ज़्यादा बुराई करना, आलोचना करना। Option B is sentence. Sentence का मतलब हो जाएगा न्यायाधीश द्वारा अपराधी को दिया गया दंड, मतलब जो जज होते हैं, जो मजिस्ट्रेट होते हैं, वो किसी क्रिमिनल को कोई पनिशमेंट देते हैं, उसी को बोलते हैं sentence. Option C is banish. Banish का मतलब हो जाएगा निर्वासित करना, मतलब अगर किसी ने कुछ गलती की है तो उसको दंड स्वरूप देश निकाला देना, इसे बोलते हैं banish. And option D is berate. Berate का मतलब हो जाएगा स्कोल्ड और क्रिटिसाइज एंग्रीली, मतलब गुस्से में आके किसी को बहुत ज़्यादा डराना, धमकाना, चिल्लाना उसके ऊपर और उसको बहुत ज़्यादा बुरा भला कहना, उसकी बहुत ज़्यादा निंदा करना, इसी को बोलते हैं बिरेट। तो हमने सभी वर्ड्स के मीनिंग जान लिए और ये जो वर्ड है हमारा ऑस्ट्रेसिस, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी बैनिश, क्योंकि इन दोनों का ही मतलब हो जाएगा किसी का सामाजिक रूप से बहिष्कार करना, निर्वासित करना या देश निकाला देना। आगे बढ़ते हैं, अगला वर्ड है हमारा Appalled, देखिए अपॉल्ड का मतलब होता है कि कुछ ऐसी घटना घटित हो जाए जिसकी वजह से जो व्यक्ति है वो एकदम भयभीत हो जाए और एकदम स्तब्ध रह जाए, मतलब एकदम शॉक्ड, एस्टोनिश्ड, है ना। जब कुछ ऐसा हो जाता है तो एकदम से सदमे में आ जाता है ना व्यक्ति के, ऐसे कैसे हो गया, उसी को बोलते हैं अपॉल्ड। ऑप्शंस की तरफ आ जाते हैं। Option A is shocked. Shocked मतलब आश्चर्यचकित रह जाना कि भाई ये क्या हो गया, एकदम सदमे में आ जाना। Option B is saddened. Saddened का मतलब हो जाएगा दुखी या उदास हो जाना। Option C is scared. Scared मतलब डर जाना। And option D is alarmed. Alarmed मतलब भयभीत या चिंतित होना। तो हमने सभी वर्ड्स के मीनिंग जान लिए। अब यहाँ पे ये जो चारों ऑप्शन है ना, ये ऐसे ही डिजाइन किए गए हैं कि जो इनको आंसर करेगा वो कंफ्यूज हो जाएगा, क्योंकि ये आपस में कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं थोड़े बहुत हमें ठीक लग रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए शॉक्ड, क्योंकि अपॉल्ड का मतलब हो जाता है सदमे में आ जाना, एकदम से कुछ ऐसी घटना हो जाए कि आप भयभीत तो हो लेकिन साथ में आप स्तब्ध भी रह जाएं, शॉक्ड रह जाएं, इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए शॉक्ड। तो होप आपको ये सभी वर्ड्स क्लियर है। तो फ्रेंड्स आज मैंने आपके साथ कुछ वर्ड्स डिस्कस किए। आई होप आप सभी को ये सारे ही वर्ड्स क्लियर होंगे। अगर स्टिल डाउट है तो आप वीडियो को रिपीट करके भी देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने मैक्सिमम फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ। और अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल जाएगी। फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.